Hello everyone, welcome you all the strugglers on your own channel The Unlimited Strugglers आप सभी strugglers का आपके अपने चनल The Unlimited Strugglers में एक बार फिर बहुत स्वागत है मैं जंतोशकुमाय सांख्यान एक बार फिर प्रस्तो दुआ आपके सामने एक नया एगुरेशनल अपडेट लेके ये अपडेट जो है वो fellowship से related है UGC ने आज ही एक notice जो है अपडेट किया है अपने साइट पे उस notice में ये लिखा है कि ऐसी fellowship जिनका tenure अभी खतम होने वाला था जिन लोगों वो grant हुई है चाहे वो PDF fellowship हो post-doctoral के लिए या फिर वो doctoral fellowship हो तो जिनका tenure अभी मतलब lockdown के period के दौरान खतम होने वाला था उनका जो पैसा मिलता था वो भी खतम होने वाला था obviously तो अब क्या था कि उन लोगों को अपने जो projects हैं जो PhDs हैं वो wind up करने थी इस period के दौरान क्योंकि fellowship का tenure भी खतम होने वाला था और ये माना जाता है कि वो जो अपना project भी complete कर देंगे fellowship खतम होने तक हलांकि बहुत बात है अगर कुछ लोग नहीं कर पाते हैं तो UGC ने क्या कहा है कि हम क्या करेंगे हम इस period को थोड़ा सा extend कर देंगे जिन लोगों को अभी अपने projects submit करने थे वो अभी ना कर पा रहे हैं अगर तो वो क्या कर सकते हैं छे महीने तक उनको और extension हम दे देते हैं लेकिन UGC ने यह भी कहा है साथ में कि हम जो है उस tenure के लिए 6 मंत का tenure हम बढ़ा रहे हैं उसके लिए हम पैसा बिल्कुल नहीं देंगे मतलब आपकी fellowship का period खत्म हो जाएगा लेकिन period खत्म नहीं करेंगे पैसा आपका रोप देंगे उसको 6 महीने तक हम अपको extend कर देंगे tenure पर आपकी fellowship का tenure खत्म होने वाला था लेकिन submission का tenure है उसको 6 महीने तक हम बढ़ा देंगे तो यह discussion हम करेंगे आज के वीडियो में उस notification को discuss करूँगा और उन सारी fellowship के नाम आपको बताएगा जिनमें यह notification जो है वो applicable है यह rule लगेगा वीडियो को like करें last में comment करें अगर आपक notification जो आज अपडेट किया है UGC ने अपनी साइट पेस में इन्होंने साफ साफ लिगा है इन दा वीव आफ कोबिट 19 दा इनिवर्सेटी ग्रांट कमिशन है एक्सेंडिड दा टेन्योर आफ फॉल्विंग यूजी सी स्पॉंडर्ट स्पॉंसर्ट फेलोशिप्स विच आर expired expiring during the corona pandemic period for a further period of six months from the date of expiry of the regular prescribed period की COVID-19 के चलते University Government Commission ने ये क्या decision लिया है कि हम इस tenure को extend करेंगे जो UGC sponsored fellowship है जो expire होने वाली है या हो रही है या हो चुकी है during pandemic जो corona pending चला है इसके दौरान expire हो चुकी है या होने वाली है तो हम छे महीने तक उनकी date बढ़ाएंगे और साथ ही यह भी लिखा है कि universities में a lot of fellow to complete the extended period कि जो fellow है doctoral या post-doctoral वो अपनी इस projects को या जो submission होगा thesis का उसको इन आने वाले 6 महीने में extended period के 6 महीने में जो है वो complete कर सकते हैं submit कर सकते हैं लेकिन साथ यह बोला कि however it may be noted that the tenure of fellowship will remain same and no fellowship will be provided for the extended period कि fellowship का tenure उतना ही रहेगा जितना पहले था और जो है कोई fellowship नहीं मिलेगी पैसा नहीं मिलेगा extended time period के लिए सिर्फ submission और project winding up की जो date है वो 6 मिने बढ़ाए गई है कौन-कौन सी fellowship में यह rule लगेगा सबसे पहले डॉक्टर D.S. कोठारी post-doctoral fellowship scheme दूसरी है डॉक्टर S. राधाकृष्णन post-doctoral fellowship तीसरी है post-doctoral fellowship for SCST post-doctoral fellowship for women BSR fellowship ongoing cases BSR faculty fellowship और emeritus fellowship यह जो fellowship है इन में रूल लगेगा इसमें project आप जो है 6 महिने के दौरान submit कर सकते हो extended period में लेकिन आपको पैसा जो है उसी time period तक मिलेगा जिस दिन आपकी fellowship expire हो रही है तब तक का तो यह था जी notification मैंने आपके साथ share किया होब आपको वीडियो पसंद आया होगा थैंक्स वर लिसनिंग्स वर वाचिंग्स वर वाचिंग्स